हेलो फ्रेंट्स आप एक बार जो है इस पैक को लगा लीजिए आपके छेरे की चमक जो है दुग नहीं हो जाएगी अगर आप पालर जाते हैं तो पालर जाना डेफिनिट्ली बूल जाएंगे तो आईए इस पेक को बनाते हैं इस से आपकी चेरे की जुर्णियां है जाईयां है रिंकल्स हैं सारी प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगे हमें इसमे लेना है एक चमज बेसन तो ग्रैम फ्लोर बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा बेसन क्या करता है हमारी स्किन को जो गिलो लेकर आता है, इसमें चमक आती है, और जो रिष्टे पर निकल रहे हैं, वो दिकत आपकी दूर हो जाएगी इस रेमिडी के इस्तिमाल से, तो इसमें दो चीजे हमने ले लेनी हैं, दोनों ही चीजें बहुत सिंपल थी हैं, आपको बहुत इसी से मिल जाएंगी, और य जो है हमारी इसकिन को मॉश्राइज करता है हमारी इसकिन में चमक लेकर आता है हमारी इसकिन में जो है निखार लेकर आता है इसकिन का जो गिलो खतम हो गया है चमक खतम हो गया है वो चमक आपकी वापस से आ जाएगी यह बहुत ही अच्छा फेस पैक है जो आपकी इसकिन को एक दम से glowing और tightening वाइटनिंग बना देगा तो एक चमच आपको honey भी इसमें add करना है साथ ही इसमें आपको अप क्या लेना है हमें लेना है इसमें कच्चा दूद जी हाँ दोस्तों आपको इसमें कच्चे दूद के साथ इस pack को बना के तयार कर लेना है तो इसमें हम डालेंगे जरूरत के मुताबिक जितने में हमारा ये pack बन जाए उतना लगबग आप इसमें डाल लीजे दूद दूद को जो है आपको कच्चा ही लेना है अगर बायचांस आपके पास कच्चा दूद नहीं है तो आप इसमें क्या करेंगे आपका पास जो बॉयल के हुआ दूद है उसको बिल्कुल ठंडा करके फ्रीज में ठंडा करके आप उसको इसमें इस्तिमाल कीज़ेगा गरम दूद का इस्तिमाल बिल्कुल ना करें हम इसको अपनी स्किन में एप्लाई करने वाले हैं लिए तो आपको सब्सक्राइब गाने लिए लिए तु इस्किन जो है टाइट तो होगी ही साथ ही आपकी स्किन में बहुत जादा चमक आएगी यानि कि महेंगे से महेंगा फेशल भी इस पैक के सामने बिल्कुल बेकार है आप डेली इसको लगाईगे या फिर हफते में दो से तीन बार लगाईगे आप अपने फेश को 15 से 20 मिनट जरूर देजिएगा रोजाना आप इसको अप्लाई करें तो और इसके रिजल्ट आपको बहुत अच्छा नहीं